नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide Guru पर। दोस्तों, लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न के अकॉर्डिंग इतिहास के क्वेश्चन gk के सेक्शन में पूछे जा रहे हैं और पाँच से दस नंबर के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। वीडियो में आपके लिए 30 क्वेश्चंस मिलेंगे History gk के। अगर आपने अच्छी से पढ़ाई करी है History की तो इन क्वेश्चंस को आपसे बनना चाहिए। अगर आप बता पाते हैं तो आपकी तैयारी अच्छी है, नहीं बन रहे हैं आपसे तो नोट कर लीजिए, क्वेश्चन एग्जाम में ये पूछे जा रहे हैं, याद करके जाइएगा, एग्जाम में अच्छा स्कोर करना है तो। वीडियो फ्री है, पूरा देखिए, अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और इसी प्रकार के पर डे वीडियो प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे रोज के वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। इसके लिए बेल आइकन जरूर ऑन कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर। क्वेश्चन नंबर वन आपसे पूछा गया है, कौन सा नगर निगम पहली बार भारत में स्थापित किया गया था? भारत में स्थापित हुआ पहला नगर निगम इनमें से कौन सा है? राइट आंसर क्या उत्तर हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो यहां पर सही उत्तर हो जाएगा चेन्नई। ऑप्शन नंबर भारत का पहला नगर निगम जो था वह था चेन्नई नगर निगम। इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, प्राचीन भारत में निम्न में से कौन सी लिपि दाईं से बाईं ओर लिखी जाती थी? तो प्राचीन भारत में दाईं ओर से बाईं ओर लिखी जाने वाली जो लिपि थी वह थी खरोष्टी लिपि। ऑप्शन नंबर खरोष्टी लिपि इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में तंबाकू की खेती, जहाज निर्माण, प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत किन लोगों के आगमन पर हुई? तो भारत में तंबाकू की खेती, जहाजों का निर्माण, प्रिंटिंग प्रेस की शुरुआत पुर्तगालियों के आने के बाद शुरू हुआ। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। पुर्तगालियों के कारण, पुर्तगालियों के आने के बाद ये सब चीजें शुरू हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है आपके सामने, अकबर ने निम्न में से किस महल का निर्माण फतेहपुर सीकरी में करवाया था? अकबर ने किस महल का निर्माण फतेहपुर सीकरी में करवाया था? तो राइट आंसर हो जाएगा अकबर ने पंच महल का निर्माण फतेहपुर सीकरी में करवाया था। राइट आंसर हो जाएगा पंचमहल इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। Very well done champions. Next question देखते हैं। अगला प्रश्न, साल 1932 में अखिल भारतीय हरिजन संघ के संस्थापक निम्न में से कौन थे? साल 1932 में अखिल भारतीय हरिजन संघ के संस्थापक निम्न में से कौन थे? तो अखिल भारतीय हरिजन संघ के संस्थापक महात्मा गांधी जी थे। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। महात्मा गांधी जी प्रश्न के लिए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, निम्न में से किसे भारत में फ्रांसीसी कंपनी का संस्थापक माना जाता है? तो भारत में फ्रांसीसी कंपनी का संस्थापक इनमें से किसे मानते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा कोलबर्ट को। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। फ्रांसीसी कंपनी का संस्थापक भारत में जो है कोलबर्ट को माना जाता है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चालीसा मंडल का गठन निम्न में से किस शासक ने किया था?
चालीसा मंडल का गठन निम्न में से किस शासक ने किया था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो चालीसा मंडल का गठन जो है इल्तुतमिश ने किया था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर इल्तुतमिश इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है आपसे पूछा गया है शिवाजी के पुत्रों की मृत्यु के पश्चात मराठाओं का नेतृत्व किसने किया? तो शिवाजी के पुत्रों की मृत्यु के पश्चात मराठाओं का नेतृत्व इनमें से किसने किया था? तो सही उत्तर हो जाएगा ताराबाई ने किया था। किसने किया था? ऑप्शन नंबर सी ताराबाई इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है अगला प्रश्न, कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का लक्ष्य घोषित किया गया था? कांग्रेस के किस अधिवेशन में पूर्ण स्वराज का लक्ष्य घोषित किया गया था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो पूर्ण स्वराज का लक्ष्य जो है लाहौर अधिवेशन में घोषित हुआ था। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, लाहौर अधिवेशन इस प्रश्न के लिए राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है दक्षिण भारत से उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन लाने का श्रेय किसे प्राप्त है? दक्षिण भारत से जो है उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन को लाने का श्रेय किसे प्राप्त है? तो राइट आंसर हो जाएगा दक्षिण भारत से उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन लाने का श्रेय रामानंद जी को प्राप्त है। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है सिंधु घाटी सभ्यता मानव इतिहास के किस काल से संबंधित है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? सिंधु घाटी सभ्यता मानव इतिहास के किस काल से संबंधित मानी जाती है? तो सिंधु घाटी सभ्यता जो है आद्य ऐतिहासिक काल से संबंधित मानी जाती है। ऑप्शन नंबर बी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। आद्य ऐतिहासिक काल से सिंधु घाटी सभ्यता जो है संबंधित मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, किस शासक ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्रदान की थी? राइट आंसर क्या हो जाएगा? ईस्ट इंडिया कंपनी को कौन सा शासक था जिसने दीवानी प्रदान की थी? तो राइट आंसर हो जाएगा शाह आलम द्वितीय। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। शाह आलम द्वितीय ने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी प्रदान की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? सही उत्तर क्या है इस प्रश्न के लिए? तो आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ है श्रेष्ठ या कुलीन। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सबसे पुराना स्मारक है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? सबसे पुराना स्मारक इनमें से कौन सा है? तो अजंता की गुफाएं इनमें सबसे पुराना स्मारक हैं। राइट आंसर हो जाएगा खजुराहो, कुतुब मीनार, ताजमहल, ये सब तो अभी के हैं। अजंता की गुफाएं प्राचीन काल से। राइट आंसर सबसे पुराना स्मारक अजंता की गुफाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, निम्न में से किसने अपने पिता की हत्या करके गद्दी पर बैठा? वह कौन था वह जो अपने पिता की हत्या करके गद्दी पर बैठा? तो अजात शत्रु था वह जो अपने पिता की हत्या करके गद्दी पर बैठा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से नीला जल योजना ब्लू वाटर नीति से संबंधित कौन है? नीला जल योजना ब्लू वाटर नीति से संबंधित इनमें से कौन सा है? तो D Almeida, option number A इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। Francis de Almeida blue water नीति से संबंधित व्यक्ति है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस देश में औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम आरंभ हुई थी? राइट आंसर क्या है? औद्योगिक क्रांति सर्वप्रथम कहां पर आरंभ हुई थी? तो ये हुई थी इंग्लैंड में। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। औद्योगिक क्रांति सबसे पहले इंग्लैंड में प्रारंभ हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में कौन बना था? पुर्तगाली उपनिवेश का वायसराय पहला भारत में कौन बना था? राइट आंसर, तो पुर्तगाली उपनिवेश का प्रथम वायसराय भारत में अल्मीडा बना था। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, अल्मीडा इस प्रश्न के लिए राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फ्रंटियर गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? क्या उत्तर हो जाएगा? फ्रंटियर गांधी के नाम से किसे जाना जाता है? तो खान अब्दुल गफ्फार खान इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा, खान अब्दुल गफ्फार खान फ्रंटियर गांधी के नाम से जाने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है भारत के प्रसिद्ध बाल गंगाधर तिलक को भारतीय अशांति का जनक किसने कहा था? भारत के प्रसिद्ध बाल गंगाधर तिलक को भारतीय शांति का जनक वैलेंटाइन शेरोल ने कहा था। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा वैलेंटाइन शेरोल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, भारत में गरम दल आंदोलन का पिता किसे कहा जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत में गरम दलीय आंदोलन का पिता किसे कहते हैं? तो बाल गंगाधर तिलक जी को। ऑप्शन नंबर सी यहां पर सही उत्तर हो जाएगा, गरम दल आंदोलन का पितामह कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नए भारत का पैगंबर किसे कहा जाता है? नए भारत का पैगंबर किसे कहा जाता है? तो नए भारत का पैगंबर राजा राममोहन राय को कहते हैं। ऑप्शन नंबर राजा राममोहन राय यहां सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित अंग्रेजों में से कौन था जिसने सर्वप्रथम भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था? निम्नलिखित अंग्रेजों में से कौन था जिसने सर्वप्रथम भगवत गीता का अंग्रेजी भाषा में अनुवाद किया था? तो Charles Wilkins, option number B यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। अंग्रेज था जिसने भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, शाहजहां ने मोती मस्जिद का निर्माण कहाँ किया था? क्या उत्तर हो जाएगा? शाहजहां ने मोती मस्जिद का निर्माण कहाँ पर किया था? तो ये निर्माण आगरा में हुआ था। ऑप्शन नंबर आगरा इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है निम्न में से मालती माधव के लेखक कौन है? मालती माधव के लेखक इनमें से कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा भवभूति। ऑप्शन नंबर भवभूति मालती माधव के लेखक थे। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है इनमें से किस घटना को राष्ट्रवाद की अवधारणा का जन्म माना जाता है? इनमें से किस घटना को राष्ट्रवाद की अवधारणा का जन्म माना जाता है? पुनर्जागरण की घटना को राष्ट्रवाद की अवधारणा का जन्म माना जाता है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चित्रा उपन्यास किसके द्वारा लिखा गया था? राइट आंसर क्या हो जाएगा? चित्रा उपन्यास किसके द्वारा लिखा गया था? तो रविंद्रनाथ टैगोर जी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। Option number C Rabindranath Tagore ji के द्वारा चित्रा उपन्यास लिखा गया था। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन है? लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन है? तो राइट आंसर हो जाएगा लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक जो हैं अरविंद घोष जी हैं। सही उत्तर हो जाएगा option number D Arvind Ghosh ji इस प्रश्न के लिए सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रश्न है भारतीय सिविल सेवा में चुने गए पहले भारतीय का नाम क्या था? भारतीय सिविल सेवा में चुने गए पहले भारतीय का नाम क्या था? तो भारतीय सिविल सेवा में चुने गए पहले भारतीय सत्येंद्रनाथ टैगोर जी हैं। ऑप्शन नंबर ए इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रश्न है, ब्रिटिश सरकार का वह गवर्नर जनरल कौन था जिसने भारत में डाक टिकट शुरू किया था? ब्रिटिश सरकार का वह गवर्नर जनरल कौन था पहला जिसने भारत में डाक टिकट शुरू किया था? तो लॉर्ड डलहौजी इस प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। ब्रिटिश गवर्नर जनरल था जिसने भारत में डाक टिकट शुरू किया था। अगला क्वेश्चन, इसका आंसर बता सकेंगे तो बताइएगा। ब्रिटिश संसद के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन थे? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके इसका आंसर जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है और रोज इसी प्रकार से वीडियो प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिए, जिससे रोज के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। अपने दोस्तों को वीडियो की लिंक जरूर शेयर करें, क्योंकि क्लास फ्री है, वीडियो फ्री है, आपके दोस्त जरूर देखेंगे। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।